हेलोग वाई स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रोईतिवारी फार्विंग आडियोज में तो कैसे आप लोग आई होप कि आप लोग सारे अच्छे होंगे मैं भी बढ़ियां से हूँ आज मैं पाउत करने वाला हूं दोस्तों नाद और खुरली किस तरह से बनाया जाता और किंठी धयताएं अंतने अंदर के इस देर होना चाहिए जोडाओ कितना होना चाहिए उसको मैं परोपर तरीके साज में बताऊंगा और इस विडियो को पूरा अंतता पूरा वीडियो कोई पूदा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा कि किस तरह से वीडियो बनाए जा रहा है हमारे पास में लगए मातर दो दिन काम हुआ है तो दो दिन का बनावट में यह वर्की स्टार्ट हुआ है तो यहां पर जो बचा हुआ था उसको मैं कंप्लीट करवा रहा तो यहां पर जो भी बचावाता काम था उसको कंप्लीट करवा रहा हूं उसके बाद से उस साइड में पूरा गेट जो देख पा रहा है वहां तक बनेगा और यह जमीन फिल से बनेगा जिसमें से दो इंची का ढलाई करके इसको नीचे डाउन किया जाएगा उसके बाद स जया से इटा को खड़ा के इडिटा को खड़ा पुरा तरीका सी जाने गए कि नाद को कैसे पूरा देखें तो फ्री चैनल पर नहीं है तो प्लीस मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर ले बेल ऐकन को प्रेस कर ले ताकि मेरी अगली वीडियो को नट्पिकिस अब तक जल सब एक दो तीन चार पाँच छे साथ नाद जो बन रहा है जिसमें से सभी में जो यहां पर यह सबसे पहले सभी का दिमाग माता कि यह किस तरीका से जाम किया जाता है तेक लंबा सा जो लगभग आठ है में का एक छड़ ले लें चड़ में उसको इस तरीका से जो यह दर्वाजा हर एक हाडवेर दुकान में मिल जाएगी आपको यह चीज को आप लगभग चार फीट पाँच दो तीन फीट के आसपास में इसको गैप में गैप में वेल्डिं तो रखके उसके बाद से देखिए यहां पर कितना सुन्दर से यह जाम हो गया है और इस जगह पर आप सबसे पहले इसको यहां पर देख सकते हैं यह दो फीट का यह जगहा है और गहराई जो है सो मात्र एक फीट है लगभग मान के चले कि बारा इंची के असपास में यह इस और देख सकते हैं पानी निकलने के लिए कि हम फेए पाइप लगाया ग्या है ताकि सारा जोब जोड़ा सा फूर अहां पर सब सब्सक्राइब यहां पर तरीका से उतज़क वप जह इस तरीका अगला च्छा भी कज़ड़ा रहागा अच्छे तरीका से और यहां पर हमको बहुत ज्यादा जुक कि यहां बेख खाना सा जो चारा मिलाने का रहता था तो यह बहुत ज्यादा है नीचे में था तो यहां गाय को भी परिशानी होती थी तो रस्ती ज्यादा लंबा बांधना पड़ता था इसे करण क्या होता थी कि गाय को बहुत ज्यादा गैप में बांधना पड़ता था और इतने जगह में मातर तीन से चार गाय लेती थी हमारे जगह मैं और यहां पर जैसे यह हाईट में आएकि बाधने के लिए तो हमको रसी कम बांदना पड़ेगा रसी छोटा बांदना पड़ेगा उससे क्या होगा कि जादा मतलब यहां पर रह सकती है और गैप जो वह जदा कम लगेगा यहां पर देख सकते हैं अब जैसे पुराना दिवा तो पूराना दिवाल में क्या होते है कि पानी जैसे सीपेज करने का बहुत ज्यादा चांसे से रहता है पूराने जो हम लोगों ने बनाया उसमें जो अनुभव मुझे यह चीज पराप्त हुई कि जिसमें उस टेम पे वहां पर प्रोपर तरीका सा पानी जो निकल जाता है इस बार हम लोगों ने ज्योंट लगाया है तो ख़ड़ा करके इटा यहां पे देख सकते हैं खड़ा करके हम लोगों ने इता डलवा दिया है तो यहां पर अगर देते हैं तो तीन इंची का जो टाइमिटा है उसमें जवास घड़ जाएगा तो कुटीव एगरा थोड़ गिया है पुराना जो विल मुपना इअ नहीं है तो फिर अपनी इटा डल्वा करवा सकते हैं अपर यहां पर यहां इस ऐड तक हैगा अराम से ऑसमें आपकार्ण यहां कि पानी सब नहीं बार अगर है और गायर को छाने लोग रिपैर करेंगे सबसे पहले इसमें एक कीटा डाल के सबसे उसको प्लस्टर ढ़लाई करके फिर से इसको बनाया जाएगा यहां पर जैसे काम हमारा लगा तो उस चाहर चीछ कंप्लेट करवार के ही यह होगा जो भी गाए यहां पर रहेगी बड़े आराम तरीका से जो प्लस्टर लगेगा उसके बाद से सिमेंट का पन्ना जो चड़ता है वह चड़ जाएगा उसके बाद से नाथ हमारा बनके कंप्लीट हो जाएगा लगवाग तीन से चार दिन इसको सूखने के लिए छोड़ेंगा पानी डाल गये तो कापी बढ़िया तरीका से यह जाम भ बिनेगी और कम सुबीदा में कम लागत में काफी जादा जो आपका एक बढ़िया फाम जो बनके तियार हो जाएगा सेड़ भी मैं आपको बताऊंगा और पिछले वीडियो में बताया था कि सस्ते सेड़ किस तरह कैसे बनाया जाएगा अभी मैं कुछी दिन में कल या पर पाट टू में आपको सारा चीज दिखाएंगे और प्रोपर दिखाएंगे किस तरीका से जो है तो कम्पलीट किया गया तो कल का वेट करें आपको कल सारा चीज का अब टूड़ जाएगा वीडियो आज के लिए वेस्ट नहीं तो सब्सुत मिलते हैं नेक्स वीडियो पे और इसी तरीके जानकारी वाली डेरी से जुड़े और गायों से सम्मेंदित हर इक बीमारियों की इलाज के जुड़ी हर इक वीडियो पाट भाई आपको मिलते रहेगी और एक चीज बताएंगे गाय के हीट में के बारे में और प्रेग्नेंट के बारे में बहुत ही बढ़ि दोस्तों और इसी की तरह जानकारी के लिए वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आगन को प्रेस कर ले ताकि मेरे अगली वीडियो के नोट्फिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे तो आज के लिए बस इतना है दोस्तों मिलते हैं नेक्ट वीडियो पे जैहिन बने मात्रम